Hello my dear students, welcome to the session. बेटा जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं IIT-JAM का एग्ज़ाम बस होने ही वाला है। ये नेशनल लेवल का बहुत ही प्रतिष्ठित एग्ज़ाम है, रियली रेप्यूटेड एग्ज़ाम, और आप सभी लोग चाहेंगे कि बहुत अच्छे रैंक के साथ आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाए, आपके पेरेंट्स भी खुश हों, आप भी खुश हों, आपके मित्रगण वो सब खुश हों। तो बेटा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि ऐसा सब होने के लिए जो सबसे बड़ी बाधा है आपके मार्ग में, आपके रास्ते में, वो है negative marking. Actually so let us talk about negative marking. क्या आप उसको, उसका जो रोल है या उसका जो इफेक्ट है किसी तरह आप रिड्यूस कर सकते हैं, किसी तरह कम कर सकते हैं कि वो आपके मार्ग में बाधक ना बने? तो बेटा ज़रा ध्यान से सुनिए। सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ी बात है ये पहला point, clarity should be there. एक क्वेश्चन attempt करते वक्त आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। समटाइम्स आप सबने ऑब्जर्व किया होगा, एक क्वेश्चन के चार पार्ट्स हैं, चार में से दो पार्ट्स में क्लैरिटी होती है, दो पार्ट्स में क्लैरिटी नहीं होती। तो इन that situation क्या करते हैं, आप अपना नॉलेज टेस्टिफाई कर सकते हैं, पूरा आप मेमोरी बेस्ड, मतलब हमने यहाँ ये पढ़ा था, वहाँ वो पढ़ा था, तो उस तरीके से जब तक आपको चारों ऑप्शंस में क्लैरिटी नहीं होगी तो ये दो सही हैं दो गलत है, इस तरह से करने का कोई फ़ायदा नहीं है। दूसरा एक ट्रिक, छोटी सी ट्रिक, ट्रिक भी नहीं बोलना चाहिए but it's sort of trick. बेटा मान लीजिए part A, IIT-JAM part A, part A में एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन के चार पार्ट्स हैं, A B C D, four parts, A B C D, और ये सिंगल करेक्ट में आया, सिंगल करेक्ट। हाँ जी मेरे बेटा, आपने अपनी प्रायर नॉलेज से जितनी अच्छे से आपने तैयारी की थी उससे आपको ये पता लग गया कि भाई इसका राइट आंसर सी है। तो in that case you don't have to waste your time in part A, part B, part D, ठीक है। एक तो ये। अब जो असली चैलेंज है IIT-JAM का, या बच्चे का जो टैलेंट, सही मायने में जो टैलेंट, अ, बच्चा अपना जस्टिफाई कर सकता है, वो है पार्ट बी का क्वेश्चन, जो मल्टीपल करेक्ट में काउंट होता है, multiple correct. Let me talk about that. भाई ज़रा ध्यान से सुनिए, ये आपको बहुत ऊपर भी ले जा सकता है पार्ट बी, और it can let you down. देखो भाई मल्टीपल करेक्ट में क्या, क्या चीज़, क्या मतलब परेशानी रहती है। ये जो चार ऑप्शंस हैं इसमें से अगर मान लेते थोड़ी देर के लिए कि उन्होंने जिस तरीके से क्वेश्चन डिज़ाइन करके दिया है तो वो ये वा-, पहले वाला भी ट्रू है, बी भी ट्रू है और डी भी ट्रू है, अच्छा, और ये आपका फॉल्स है, ये उनका, उनका आंसर है एक्चुअल में। बट जब आपने एग्जाम में अनसॉल्व क्वेश्चन देखा और अपना प्रायर नॉलेज यूज़ किया, जितनी भी आपने तैयारी की है, तो आपको ये तो पता लग गया भाई ये ट्रू है, ये ट्रू है, लेकिन ये नहीं पता लगा और ये भी नहीं पता लगा। तो इन that case मान लीजिए आपने ए और बी को राइट मार्क करके सी और डी को छोड़ दिया है, तो बेटा ये भी आपका काउंट नहीं होगा, मतलब ये गलत काउंट होगा, ये सही क्वेश्चन attempt कर लिया आपने, ऐसे काउंट नहीं होगा। तो इन that case आपका Negative Marking हो सकता है। तो इस चीज़ से बचिए। कैसे बचें भाई? जब तक आपको ऑप्शंस में क्लैरिटी ना हो आप क्वेश्चन मत करिए, पूरा क्वेश्चन मतलब जब तक चारों पार्ट्स आपको क्लियर ना हो आप ये सब तुक्केबाजी में काम नहीं करिए। Clarity should be there. Mathematician means clarity, mathematician means researcher. अगर आप गिवन इंफॉर्मेशन को एनालाइज करके अलग-अलग ब्रांचेस में अलग-अलग जगह जा सकते हैं तभी तो क्लैरिटी आएगी। So this should be there. I hope this is clear. Next, अगला पॉइंट देखिए, ये हाँ जी, लर्न टू लीव, क्या छोड़ना है? ये थोड़ा सा अजीब सा लगेगा सुनने में कि कोई टीचर ऐसे भी बोल सकता है, कोई टीचर आपको ऐसे भी बोल सकता है। बेटा ये क्या चीज़ है, थोड़ा गहराई में उतर के आपको ऑब्जर्व करनी पड़ेगी मेरी बात। देखो बेटा, चार पांच टॉपिक्स हैं, चाहे आप मैथ्स के बच्चे हैं या स्टैट्स के, जैसे रियल एनालिसिस हो गया, ग्रुप थ्योरी हो गया, लीनियर अलजेब्रा हो गया, डिफरेंशियल इक्वेशन हो गया और इंटीग्रल कैलकुलस हो गया। ये मोटे मोटे टॉपिक्स हैं, सबको पढ़ने होते हैं। मान लीजिए बच्चे ने तैयारी करते वक्त डिफरेंशियल इक्वेशन की बहुत अच्छे से तैयारी की है, लीनियर अलजेब्रा की बहुत अच्छे से तैयारी की है, लेकिन रियल एनालिसिस और ग्रुप थ्योरी और इंटीग्रल कैलकुलस की तैयारी उसकी उतनी अच्छी नहीं है। तो नेचुरल है, it is natural to expect कि जब वो एग्जाम देने जाएगा, एग्जाम में, एग्जामिनेशन हॉल में या जहाँ भी, जब वो क्वेश्चन पेपर देखेगा तो उसके दिमाग में भी यही होगा, भाई मैं डिफरेंशियल इक्वेशन के सारे क्वेश्चंस करके आऊँगा, मैं लीनियर अलजेब्रा के सारे क्वेश्चंस करके आऊँगा। अब एग्जाम में क्या हुआ, डिफरेंशियल इक्वेशन का पार्ट मुश्किल आ गया और रियल एनालिसिस का पार्ट आसान हो गया। उसके माइंड में साइकोलॉजिकली ये चल रहा है कि मेरा रियल एनालिसिस का पार्ट उतना अच्छा नहीं है, तो शायद ऐसा हो सकता है कि रियल एनालिसिस आसान आते हुए भी वो रियल एनालिसिस की तरफ ना देखे, वो डिफरेंशियल इक्वेशन ही देखता रहे और उसको निकालने के चक्कर में उसका इतना टाइम लग जाए कि सब गड़बड़ हो जाए। आप मेरी बात समझ रहे हैं? ये, ये, ये बेटा ज़रूरी नहीं है हमारा प्रेम नेशनल लेवल, लेवल पे भी हमें उठा के ले जाए, कोई ज़रूरी नहीं है। तो sometimes please try to notice, कभी-कभी डिफरेंशियल इक्वेशन आसान आता है, लीनियर अलजेब्रा मुश्किल आता है। कभी-कभी लीनियर अलजेब्रा आसान आता है, ग्रुप थ्योरी मुश्किल आता है। कभी-कभी रियल एनालिसिस बहुत आसान आता है कि ऐसा बच्चा जिसको पूरा कॉन्फिडेंस नहीं है या जो रियल से डरता है वो भी रियल के क्वेश्चन कर लेगा, और डिफरेंशियल इक्वेशन मुश्किल है। मैं एग्जाम्पल देता हूँ आपको, आप जैम 2018, जैम 2018 का मैथ्स का पेपर उठा के देखिए और जैम 2021 मैथ्स का पेपर उठा के देखिए। जैम 2021 मैथ्स के पेपर में इंटीग्रल कैलकुलस के क्वेश्चंस और डिफरेंशियल इक्वेशन के क्वेश्चंस वो पैटर्न से थोड़ा सा हटके हैं, थोड़ा सा नहीं बल्कि जो बच्चों ने इंटीग्रल कैलकुलस और डिफरेंशियल इक्वेशन में ये सोचा था हम तो पता नहीं क्या कर देंगे, बेटा एग्जाम में जाके उनका वो बुरा हाल हुआ है ना, मतलब उन्होंने बिल्कुल क्वेश्चन ही ना पैटर्न वाइज एनालिटिक बना के दे दिया, उसमें एनालिसिस मिक्स करके दे दिया या गिवन इन्फॉर्मेशन को जो बच्चा एनालाइज कर सके वो। तो ये, अ, मतलब आपको बेसिकली इसमें जो नेगेटिव के बारे में बात कर रहे हैं, मैं पेपर के बारे में बता रहा हूँ आपको कि पेपर कैसे attempt करना चाहिए। Negative Marking तो आएगी ही नहीं आपके सामने। अच्छा, अब होता क्या है ये स्टूडेंट्स, ये भी देखा गया है पास्ट ईयर्स में कि बच्चे एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपने 25 क्वेश्चंस बहुत अच्छे से ट्रू कर दिए हैं और 25 में से 15 क्वेश्चंस और है 25 के बाद कि उसमें आप श्योर नहीं है, आपने थोड़ा तुक्केबाजी दिखा दी, मतलब चार में से दो ऑप्शंस आपको क्लियर थे, दो नहीं थे, या चार में से तीन क्लियर थे, चौथा क्लियर नहीं था, फिर भी तुक्के में राइट मार्क कर दिया। तो ऐसा क्या होगा, जो प्लस में आपको 25 मार्क्स मतलब 25 क्वेश्चंस के मार्क्स मिलने चाहिए थे, वो अब नेगेटिव में 15 क्वेश्चंस के मार्क्स मिक्स होके, यू नो मैं क्या कह रहा हूँ, अमलगमेशन टाइप चीज़ हो जाएगी। मतलब यूनियन ही है लेकिन नेगेटिव सेंस में यूनियन। यूनियन का क्या मतलब होता है, पहला स्टेप यूनाइटेड विद दूसरा, यूनाइटेड विद तीसरा, तो आपको कायदे से ऊपर होना चाहिए। लेकिन आपने क्या किया, तीन स्टेप्स तो आगे चले गए थे, लेकिन वो जो पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन में जो नेगेटिविटी आ गई थी या नेगेटिव मार्क्स हो गए थे, उसने आपको नीचे ले आया। तो बेटा ये सब नहीं करना है, ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि मैंने लीनियर अलजेब्रा बहुत अच्छे से पढ़ा है तो एग्जाम में जाके मैं लीनियर अलजेब्रा को तोड़ फोड़ के आ जाऊँगा। ये अटैम्प्ट, ये, ये चीज़, ये जो मानसिक स्थिति है इसको छोड़ दीजिए। एग्जामिनेशन में कुछ भी हो सकता है। आपका पहला प्यार या आपको जो चीज़ सबसे अच्छी लगती है, ज़रूरी नहीं है एग्जाम में वो बहुत अच्छी है, हो भी सकता है बाई चांस, नहीं भी हो सकता। यही तो एंट्रेंस एग्जाम है, उनको चाहिए ट्रू रिसर्चर, प्लीज़। तो बेटा ये ऐसा होता है, यहाँ से भी आप नेगेटिविटी से या नेगेटिव मार्क्स से बच सकते हैं। एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन मान लीजिए उन्होंने बहुत लंबी दे दिया या ऐसा कुछ उटपटांग सा दे दिया कि बच्चे से निकल नहीं रहा, लेकिन बच्चे के दिमाग में कि मैंने तो डी बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, मैं तो निकालूँगा, बेटा वो नेगेटिव ही तो हो गया एक तरीके से आपके लिए। आप वो टाइम छोड़ के बाकी चीज़ें अटैम्प्ट कर सकते थे, ठीक है, रियल का कर सकते थे या जो चीज़ आसान आई है। तो बेटा ये, ये सारी चीज़ें ध्यान रखें। ओके, नेक्स्ट थिंग, तो ये जो लिखा है लर्न टू लीव क्वेश्चंस, ये पॉजिटिव सेंस में लिखा है, पॉजिटिव सेंस में लिखा है। कोशिश किया करो एग्जाम में जाके अच्छे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके, अच्छे क्वेश्चन चूज करके उनको अटेम्प्ट करने की, please. That may और may not be your, you, your choice and my choice. मतलब हमारा ज़रूरी नहीं हमारा प्यार वहाँ पे भी, आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। नेक्स्ट, हाँ जी, Test series, यस। देखिए कोरोना के चैलेंजिंग टाइम्स, मैं बहुत बड़ी चीज़ बताने जा रहा हूँ आपको। कोरोना के चैलेंजिंग टाइम्स में जो पिछले दो तीन साल में, पहले क्या होता था, कोई दिल्ली में पढ़ा रहा है, कोई साउथ में पढ़ा रहा है, नॉर्थ इंडिया के अदर बाकी जगह सेंटर्स में पढ़ा रहे हैं, ईस्ट वेस्ट में पढ़ा रहे हैं। बट कोरोना के चैलेंज चैलेंजिंग टाइम्स में क्या हुआ है बेटा, सब लोग ऑनलाइन आ गए हैं। तो नॉर्थ का बच्चा साउथ वाले को देख सकता है, साउथ का ईस्ट वाले को देख सकता है, सबके सामने सारे टीचर्स खुल के आ गए हैं। तो पिछले, हाँ जी, तो जो लास्ट टू ईयर्स की बात कर रहा हूँ, हमने जो Test series चलाई है बेटा, उसमें से कई क्वेश्चंस डायरेक्टली उठ के आ गए हैं। एक सेकेंड, कई क्वेश्चंस डायरेक्टली उठ के आ गए हैं का मतलब है, मान लीजिए हमने Test series में एक क्वेश्चन में फाइव लिखा है और आपने IIT-JAM में एग्जाम में जाके ऑब्जर्व किया कि वो फाइव की जगह सेवन है, तो बेटा वो पैटर्न वाइज जो फ्लेवर है उस क्वेश्चन को वो एज इट इज़ उठ के आ गया, बच्चा आराम से करके आ गया। यूट्यूब पे टॉपर्स के इंटरव्यूज़ हैं, उन्होंने भी हमारे टेस्ट सीरीज़ को रिकमेंड किया है, अप्रिशिएट किया है। ये चीज़ कोई गलत नहीं है। 21 में भी हुआ था ऐसा, 22 में भी हुआ था ऐसा। ओके, इस बार अगेन हमने खुद टेस्ट सीरीज़ डिज़ाइन की है, बेटा आपको छः सौ, सिक्स हंड्रेड न्यू क्वेश्चंस मिल जाएंगे, पूरा कंप्लीट डिस्कशन मिलेगा, आपको पता लगेगा कि 60 क्वेश्चंस में जो नेगेटिव मार्क वाले क्वेश्चंस हैं उनसे कैसे बचा जाए, ठीक है, या उनको कैसे सही तरीके से अटेम्प्ट किया जाए कि जो नेगेटिव हो सकता था वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाए। तो ये टेस्ट सीरीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी और बाकी सारी चीज़ें तो अपनी जगह हैं ही, आपने तैयारी बहुत अच्छे से की हुई है। ईश्वर करे नेगेटिव मार्क्स वाला जो है आप बिल्कुल उसको हटा सकें और सक्सेस को प्राप्त कर सकें। Thank you very much.